हाय गुड इवनिंग फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ब्लड प्रेशर के बारे में। अपने हाई ब्लड प्रेशर को आप घर पर कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, वो कौन से उपाय हैं जो आप अपने बढ़े हुए प्रेशर को आप अपने आप से कम कर सकते हैं। सो, आज हम इस वीडियो में आपको ये इन सब के घरेलू उपाय बताने वाले हैं। अगर आप या आपके घर में कोई ब्लड प्रेशर का पेशेंट है तो आप हमारी वीडियो को ज़रूर देखिएगा, ये आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकती है। ब्लड प्रेशर को कम करने के लिए, कम करने के लिए जो टिप्स हैं वो जानने से पहले हम ये जान लेते हैं कि ब्लड प्रेशर होता क्या है। जैसे कि हम सभी जानते हैं कि हमारे बॉडी में ब्लड को ट्रांसफ़र करने के लिए मतलब ब्लड जो हमारे नलिकाओं, हमारे बॉडी में पाया जाता है, उसके लिए हमारे शरीर में कुछ नलिकाएँ पाई जाती हैं जिनमें हमारा ब्लड फ्लो करता है। और ये ब्लड हमारे नलिकाओं की दीवार पर एक प्रेशर लगाता है जिसको हम ब्लड प्रेशर कहते हैं। ब्लड प्रेशर की कुछ नॉर्मल वैल्यूज़ होती हैं, जैसे कि हमारा नॉर्मल बॉडी का ब्लड प्रेशर ये 120 बाई एटी होता है। इसमें ये सिस्टोलिक और डायस्टोलिक प्रेशर होता है। सिस्टोलिक और डायस्टोलिक क्या होता है? सिस्टोलिक हमारा 120 मतलब ऊपर वाला जो वो है सिस्टोलिक प्रेशर और जो नीचे वाला है वो है डायस्टोलिक प्रेशर। सिस्टोलिक मतलब जब हमारा हार्ट कॉन्ट्रैक्ट करता है और जब और डायस्टोलिक मतलब हमारा जब हार्ट जो है वो रिलैक्स करता है तो वो डायस्टोलिक प्रेशर होता है। सो, हमारा नॉर्मल ब्लड प्रेशर जो है बॉडी का एक एक सौ बीस बाई अस्सी, वन ट्वेंटी बाई अस्सी हमारा नॉर्मल ब्लड प्रेशर होता है। अगर इससे हमारा कम या इतना है तो ये नॉर्मल रेंज रेंज होती है। और एक होता है एलिवेटेड बीपी, इसमें क्या होता है हमारा ब्लड प्रेशर जो है वन ट्वेंटी नाइन बाई नाइन्टी आ रहा है तो ये इसमें हमारा थोड़ा सा ब्लड प्रेशर बढ़ गया है। एलिवेटेड ब्लड प्रेशर में हमारा सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर जो है वो बढ़ जाता है, थोड़ा थोड़ा सा बढ़ जाएगा 129, और हमारा जो डायस्टोलिक प्रेशर है वो नहीं बढ़ता, वो 80 रहता है। अब हाई ब्लड प्रेशर की कंडीशन ये होती है कि ऊपर वाला हमारा वन फोर्टी, वन फोर्टी समथिंग हो जाएगा और नीचे वाला जो है वो 89, 90 हो जाएगा, तो ये हो जाएगी हमारी हाई ब्लड प्रेशर स्टेज वन का। और जब हमारा बीपी 140 से ऊपर हो जाएगा, सिस्टोलिक और डायस्टोलिक जो है वो 90 से ऊपर चला जाएगा, तो ये होगा हमारा हाई ब्लड प्रेशर की सेकंड स्टेज। और अगर हमारा ब्लड प्रेशर 180, सिस्टोलिक हमारा 180 से ऊपर और डायस्टोलिक हमारा 120 से ऊपर चला जाता है तो ये बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा बीपी है हमारा, इसके लिए हमें अर्जेंट डॉक्टर की मेडिकल ट्रीटमेंट की ज़रूरत होती है। तो आप ध्यान रखिएगा कि आपका ब्लड प्रेशर कितना होता है। अब हम इसकी टिप्स के बारे में बात कर लेते हैं जिनसे अब हम अपना ब्लड प्रेशर जो है कम कर सकते हैं। सबसे पहले आपको बीपी को करने के लिए मैं एक बहुत ही फास्ट तरीका बताती हूँ। उसमें क्या है कि आपको अपने पैरों को एक बाथ टब लेना है। बाथ टब में आपको अपने पैरों को डुबो के रखना है। पानी जो है वो वार्म वाटर होना चाहिए, वो गर्म पानी होना चाहिए, उसका टेम्परेचर आपका 45 समथिंग होना चाहिए। उसमें आपको अपने पैरों को डाल के रखना है और अपनी सांसों को केंद्रित करना है। मतलब आपको गहरी गहरी साँसें लेनी है, जिससे क्या होगा कि आपको ध्यान रखना है और ब्रीथिंग में, और जिससे आपका ब्लड प्रेशर जो है वो बहुत ही जल्दी कम हो जाएगा। ये प्रोसेस आपको पंद्रह मिनट तक करना है। पंद्रह मिनट में आपको दिख जाएगा इसका असर। बहुत जल्दी आपका ब्लड प्रेशर, बहुत ही इफ़ेक्टिव मेथड है ये, और ये आपका ब्लड प्रेशर बहुत जल्दी से लोअर डाउन कर देगा। और नेक्स्ट आपका इसमें आपको क्या करना है, अब आपको अपने डेली रूटीन में क्या चेंजेस करने हैं वो मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले आपको नमक का इस्तेमाल कम करना है। नमक का जिसमें एन ए सी एल, हमें अपनी बॉडी में एन सोडियम की मात्रा को कंट्रोल करना है। सोडियम आपको ज़्यादा नहीं लेना। अगर आप बाहर से कोई पैकेज्ड फूड लेते हैं तो उसमें आपको उसकी चेक करना है कि उसमें सोडियम की क्वांटिटी कितनी है। ऐसे आपको नमक यूज़ नहीं करना है, मतलब कम से कम आपको नमक का इस्तेमाल करना है। सेकंड, आपको अपना डेली का एक्सरसाइज का रूटीन बनाना है कि आपको डेली एक्सरसाइज करनी है, जिसमें आपको तीन एक्सरसाइज आपके लिए मेन होती हैं। जैसे आप अपना कार्डियोवैस्कुलर एक्सरसाइजेज होती हैं, वो एक्सरसाइजेज जो आपका हार्ट रेट और ब्रीदिंग रेट बढ़ाती हैं, जैसे जॉगिंग हो सकती है, फास्ट वॉकिंग, रनिंग, साइकिलिंग, ये सारी एक्सरसाइजेज जो हैं वो आपका ब्रीदिंग रेट और ये आपका हार्ट रेट बढ़ाती हैं। ये आपके लिए बीपी के लिए आपके लिए यूज़फुल रहेंगी। और आपकी स्ट्रेंथ एक्सरसाइजेज। थर्ड है आपकी स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजेज। अगर आप ये एक्सरसाइजेज डेली करते हैं, हफ्ते में आप इसका रिजल्ट देख सकते हैं कि आपका सिस्टोलिक प्रेशर छः से नौ एम एम एच जी तक कम हो सकता है। नेक्स्ट है आपको अपना डाइट मेंटेन करनी है। डाइट में आपको पोटेशियम ज़्यादा से ज़्यादा लेना है और सोडियम बहुत ही ख़राब है हमारे हाइपरटेंशन के लिए। आपको सोडियम बिल्कुल सोडियम का इस्तेमाल नहीं करना है और पोटेशियम आपको ज़्यादा से ज़्यादा लेना है। पोटेशियम और मैग्नीशियम आपके लिए बहुत ही यूज़फुल रहेगा। और लहसुन और मेथी के दाने, अगर आप सुबह मेथी मेथी के दाने और लहसुन लहसुन की एक कली खाते हैं तो ये आपका हाइपरटेंशन से आप बच सकते हैं, आपका हाई बीपी नहीं होगा। आप डेली अपने रूटीन में ये ऐड कर सकते हैं। सो, ये थी कुछ चीज़ें, ये कुछ टिप्स थी आपके लिए। अगर आप इनको फॉलो करेंगे तो शायद आप अपने हाइपरटेंशन से, आप अपनी हाई ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम से बच सकते हैं। Thank you so much.